हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में। और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद ज़रूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे दोस्तों हल्दी खाने के नुकसान के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इन लोगों को भूल करके भी हल्दी का सेवन नहीं करना चाहिए जिनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। अगर ये लोग हल्दी का सेवन करते हैं तो फायदे की जगह नुकसान होने की संभावना है। दोस्तों, आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं कि हल्दी का सेवन करना हमारे लिए बेहद गुणकारी माना जाता है। हालांकि हल्दी हर किसी के लिए फायदेमंद नहीं होती और इसी के बारे में आज हम बात करने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्हें हल्दी नुकसान पहुंचाती है और उन्हें हल्दी का सेवन कम से कम मात्रा में करना चाहिए। तो दोस्तों, बात करें कि किन लोगों को हल्दी का सेवन सीमित मात्रा में करना चाहिए, तो सबसे पहले नंबर पर है कि जिन लोगों को पथरी होती है, यानी चाहे वो गॉल ब्लैडर में पथरी हो या फिर किडनी में हो, दोनों को ही हल्दी का सेवन सीमित मात्रा में करना चाहिए। आप समझिए दोस्तों कि जिन लोगों को बार-बार पथरी की समस्या होती है उन्हें भी हल्दी के सेवन से ये समस्या बढ़ सकती है। यानी जितना संभव हो सके इन लोगों को हल्दी का सेवन कम करना चाहिए और डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए हल्दी खाने के बारे में। फिर दोस्तों आगे बात करें कि जिन लोगों को पीलिया है उन्हें भी हल्दी का सेवन नहीं करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, जिन लोगों को पीलिया यानी जॉइंडिस की समस्या होती है उन्हें हल्दी नहीं खानी चाहिए और वो हल्दी का सेवन तभी करें जब उनका पीलिया पूरी तरह से ठीक हो जाए। और इस मामले में डॉक्टर की सलाह लेना भी बेहद ज़रूरी है, क्योंकि हल्दी कहीं ना कहीं जिन लोगों को पीलिया होता है उन्हें ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है, ऐसा लोग मानते हैं, तो आपको भी ध्यान देना चाहिए। फिर आगे बात करें दोस्तों कि खून बहने की समस्या को बढ़ा देती है हल्दी। जी हाँ दोस्तों, हल्दी खून का थक्का जमने की प्रक्रिया को धीमा करती है, इसलिए ऐसे लोगों को जिन्हें अचानक नाक या शरीर के दूसरे हिस्सों से खून बहने की समस्या होती है, यानी जिनका नकसीर फूटता हो, तो उन्हें हल्दी का सेवन काफी कम मात्रा में करना चाहिए और इसमें कोई भी लापरवाही ना बरतें, नहीं तो नुकसान ज्यादा हो सकता है, तो ये आप ध्यान दीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और आज दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी करें।